नमस्कार में हुनिह बैनिवाल और आप देख रहे हैं हल चल इंडिया हम दिखाते हैं बेबाग खबर जिसका होता है तेज असर और अब खबर विस्तार से शामली के कस्वा जलालाबाद में पहुची भारते जनता पार्टी की जन विश्वास यात्रा का कारे करताओं ने आत जिन्दबाद के नारों के साथ कारे करताओं ने स्वागत किया दॉक्टर धर्म सिंग सैनी, प्रदिश सरकार में कैबिनेट गंडा मंत्री, सुरेश राना, विधायक तेजेंद्र निर्वाल, जिला अधिक्षत थत्यंदर तोमन, जिला कॉपरेटिव बैंक डिरेक्टर, व्यत्थान भावन ब्लोग परमुक परतिनीदी, ठाकूर सोमवीर संग, मनोज राना कैडी, जैपाल सिंग, ठाकूर राजकुमार सिंग, देश राज सैनी, जनिश वर सैनी, बबली कशव्, चकरेश राना, संजय राना, Khamarak शिंग, पुरुपर्धान उमरपुर, शिरी ओम राना, प्रदान उमरपुर, योगेंद्र परताप, मंडल महामंत प्रदेश में गुंडाराज का खात्मा सरकार ने किया है चारो और सड़कों का जाल बिछाया गया है ताकि गाउं के अंतियम छोड तक आवा गमन में कोई परिशानी ना हो आज का ये जनसाला आप बता रहा है कि विरोध्य ने गट बंदन का रखे आप रतमें जनता का गट बंदन योगी और मोदी से हो चुका और भारी मतों से पहले लोगों के गुंडाराज थे उनके खिलाफ वोट पड़े है योगी राज में ना ब्रस्टा चाहर है ना गुंडाराज है इसलिए मतलब भारी मतों से जनता इस बार आने वाले 2022 में पुने योगी को बनाने जा रही है जिस तरह का यहाँ जन साल आप देखने को मिल दा है इससे आप हर कारेकर तो क्या संदेज देना चाहतो है संदेज देना चाहरे कि आप मैंनस से लगो अपने पार्टी उचिता हो और सुरेश राना को दुबारा आ जो है सदन चला शित कालिन सदन उसमें विदयागें लेका आए कि जो इस यूनिट का गन्या यूनिट की बजाए बजाज जैसे बजाज है बाकी सारे मिल तो बड़ा अच्छा पैमिट करें बजाज और एक मैडम गुरूप को दो कुछ चोड़ दें लेकिन अभी संदन ले आए कि उनका अन्य विभागों का पैसा अन्य एक हो रहे है या इंदूर्श्ट्री है उनका पैसा गन्ये के पैमिट में गन्ये के बीजक्तोरों के लिए पैमिट में प्राजील से दस साल को टेक्टाओं खतम हो गया अब इंदुस्तान की गन्ना इंदुस्तान की चिन्नी राज़ बाहर से देश से आनी नी उसमें 40% इंथोल बनेगा और वह इंथोल पैंटोल में इस्तेमाल होगा इससे पैंटोल के डेट पीडाउन होगे और गन्ने करेट ब यह पूरे उत्र परदेश में 6 जन यात्रह निकल रही है 2022 के चुनाओं को लेकर और जन जन तक हमारा उदेश से है कि जन जन तक 12 जन पार्टी का परचार परसार करना और आप देख रहे हैं कितना जन सेलाब और यह थाना बोन विदान सभा आज यह मानिए कि थाना बोन व सब्सक्राइब करें पूरे चेत्र का पूरी जनता सड़कों पर मानने सुरेश राना के नित्रतु में सभी लोग भार्द जिंदा भार्टी को विजई बनाने के उपलक्स में सब लोग लगे हुए हैं अक्षेत के जनता पिल्कुल अपराद मुख बहें मुख महीने में दो दो बार अनाज मिल रहा शटके बढ़िया बढ़िया रोड बढ़िया काम ठारा गंडे बिजली और आने वाला टेम भार्द जनता बार्टी का इस बज़ेता हुआ कि अमीर गरीब मजदूर किसान सब के हित की पार्टी ऐ है सब को लेकर चलने वाली पार्टी है और आज इतना विकास पुरे छेत्र में हो गया इतना बढ़िया कि कोई वीकल्पी नहाँ दूसरी पार्टी मंद्भाइब मुद्भाइब नहीं नहीं है गष्ट रोड जन पार्टी को बन योगी या वैसी पार्टी बनने ते आज में सब लोग भी सड़कूपे हैं और भारते जिंदा पार्टी मोधियोर योगी के नेतरत में सब लोग विश्वास के साथ काम कर रहे हैं जिला कॉंग्रस कमेटी शामली के द्वारा बिडोली नाले की नवीनी करण को लेकर धर्णा प्रदर्शन किया गया में मुख्या मार्केट में धर्णा प्रदर्शन कर अपना विरोध दर्श कर आया गुरामिनों का अरौपे की नाले की निर्मान कारी से लेकर अब तक कभी भी इस नाले की प्रशास्तन द्वारा सफाहिन नहीं हो पाई है जिसके चलते नाला मिट्टी वे कच्रे से सट गया है जिसके करान काउं का गंदा पानी नालियों में फरार हुआ है जिसे डेंगो मलेरे जैसी घातक बीमारिया फैल रही हैं पानी में मोटे मोटे मच्छर पल रहे हैं तथा करामिनों को बीमारिया संकरमित हो रही है कॉंग्रेस दिला देख्षो दीपक सेनी ने कहा कि वर्तमान सरकार का स्वच्च भारत मिशन फ्लोप साबित हुआ है जनपत के स्याकरों गाओं विकास कारियों से वंचित हैं ग्रामिन शेतरों से पाने की निकासी के सुचार व्यवस्ता नहीं होने की शिकायतों का अमबाल लगा पड़ा है सत्ता पक्ष के लोगों को अपने कारिक्रमों से फुर्सत नहीं है विकास कारियों के पैसे का दुर्प्योग सत्ता रोल पार्टी के लोग अपने पार्टी के प्रिचार प्रसार के लिए प्रियोग करने में लगे हुए है युआ प्रदिश महासाचीव अश्वनी शर्मा ने पताया कि ग्राम पंचाथ में राजनिती के शल्ते उक्तनाली की सफाई की विवस्था जानबुच कर नहीं कराई जा रही इस वेसे हम लोग ने आज कांगरेश जेला कांगरेश केमेटी की तरफ से धन्ना दिया और अपने उठाई और श्रिम साब के ग्यापन दिया क्योंकि यह गंता पानी से अटाव रहता है बरसाद में गंता पानी बढ़ रहता है इस बीमारी के पहलने की अर्शंकार रहती है पेसा वाषन प्रभाइब करदे फिर गंपीर है हम भी लगभी एक साल से जुड़े हैं स्कादरक्षेत्र से क्योंकि एक साल पहले हमारा एक बढ़ा आंधोलं था इस मुख्यमार को लेकर के उसमें सभलता भी मिली साथ किलो मेटर गए तो कोड़ा था इसमें मार्कित का नाला है वैसे तो पीड़े बुदू डिगेंदर में आता है लेकिन शासन इस तरह से भी अठक है गराम पंचायत के जो नुमाइंदे होते हैं जिसको पुब्लिक चुनती है कि वो किसी भी पार्टी का हो लेकिन उसे मत मिला हो ना मिला हो विरोधी हो ना हो लेकिन उसका फर्ज है कि वो गराम की परतियक गली को परतियक मॉल्ले को एक नजर से देखते हुए उन पर विकास कारियों पर जो भी ने दिये है वो खर्च करें शामली के जिंजाना के गुरुदुवारा बाबा बुढधा साही पर चार दिन से चल रहे महान शहीदी समागम दिवस का धूंधाम से समापन हुआ शामली के जिंजाना शेतर के गड़ी वाला इस्तित गुरुदुवारा बाबा बुढधा साहीब में चार दिन से चल रहे महान शहीदी समागम दिवस का बड़ी धूंधाम के साथ समापन किया गया आपको बड़ाते कि मेरट करना रोड़ पर जंजाना के गड़ी एस्तित गुरुदुवारा साहीब में महान शहीदी समागम दिवस के मौकें पर कि प्रोग्र्म स्री गुरु गौवल से उने की याद में अनों ने आज का दिन महान शहीदी समागंदिवस के रूप में याद के जाता है सिहीदी सुमागम मनाया जा रहा है हर साल एकी बाई तहीं लाइव प्रोग्रम चल रहा है हमारे यहां पर रस्त चिपी पर हर साल मनाया जाता है हाँ यह गुर्द्वारा है कांतन बाबा बुड़ा सहीब जी के नाम पर करनाल हाइवे पर यह कम से कम 3500 से चार यार तक यह प्रोग्रम 21 तरीक से चल रहा है आज समापत हो जागा सामको 21 तरीक से चला हुआ है श्वामली के गड़ी पुखता गंदेवडा संगम पर जन विश्वास यात्रा का भव्वे स्वागत किया गया भारते इंता पाईटी ने उत्तर प्रदेश में आगामी विधान सब अच्चनाओ के मद्द नजर केंदर में मोदी सरकार और यूपी में योगी सरकार की उप्रबद्यों को जनता तक पहुँचाने के लिए बुधवार को साहरनपूर से रावाना हुई भाजपा की जन विष्वास चातरा बुधुधार को गड़ी बुख्ता च्छेत्र के गंदेवडा संगम पर पहुँची यहां थानवावन से विधायक और प्रदीश तरकार में गन्ना मंत्री सुरेश राना, MLC विरेंदर सिंग गुजर, जिलाद दक्षा, सतेंदर तोमर के नेतरत में कारीकरताओं ने पुष्वर्षावे धोल नगाडे बजा कर जन विश्वास जात्रा का स्वागत किया भाजपा की जन विश्वास जात्रा को लेकर कारीकरताओं और समर्थकों में भारी उस साहत देखने को मिला आलम यहां था कि कारीकरता गंदेवडा संगपर सुबह नो बज़े से ही एकत रहोना शुरू हो गए थे जबकि यात्रा शाम करीब चार बज़े पहुंची इस तरहां जिला महमंतरी नंदुराना, अरुनराना, ठाकुर घंशाम सिंग, सताराना, गोराव चोहान, मुस्तफ़राओ, बबल कुरेशी, सहित भाजपा कारीकरता मौजुद रहे अधनिय योगी जी ने भी जनता से समबाद लगातार किया है, एक-एक विशे को समझा है, उसका समधान किया है, समश्याओं का समधान करने का काम किया है, इसलिए उत्तपदेश में जो जोश है, यात्रा है, और यात्रा इस विस्वास की है, कि किसानों के हित में काम करने वाली ये सरकार है यात्रा इस विस्वास की है कि पांच लाग से जादा युवाओ को नोक्री देने वाली ये सरकार है चार लाग करोड रूपे से जादा उत्तरपरेश में निवेश करने वाली ये सरकार है सडकों का जाल बिछाने वाली ये सरकार है 18-24 घंटे बिजली देन उसमें विश्वास व्यक्त करते हुए उसमें समर्थन व्यक्त करते हुए लाखों लोगों का जो हजूम उम्ड़ा है आपने देखा होगा जिसरे पूरी सड़कों पर टेक्टरों के काफिले खड़े हैं किसान इस बात के लिए कह रहा है कि मोदी जी योगी जी के नेतर तो म वली यातरा है, जिसने 2013 में मुझबफणर को दंगा करा करके और पूरी तरह से लोगों को बरबाद करने का काम किया, हजारों किसानों के खिलाब जूटे मुकदमे करने का काम किया, जो दंगा देते थे, 400 से ज्यादा दंगे उत्र पदेश में, 4 साल के अंदर हुए, काव यहां जिस तरह से आप जन विश्वास यात्रा निकालें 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 रोजगार यात्रा तो क्या यह उसका जवाब है या फिर उसके जवाब नहीं है किसी का जवाब नहीं है यह लोगों का प्यार है और आपने देखा भी होगा कि तमाम गटबंदन उए 19 में गटबंदन किया इसलिए क्या दढ़िये मोदी जी को रोकना है लेकिन जनता ने कहा उत्तरप्रदेश की माने जनता ने कहा मोदी जी को कोई रोक नहीं सकता और किस रखते हैं विकास के साथ और विकास मोदी जोगी के पास इसलिए लगातार विकास के साथ उत्तरपदेश की जनता गटबंदन किया है और सारे गटबंदन धरासाई है और उत्सहा के साथ और लोगों ने वो दंगा भूले नहीं है सहरनपूर जला दिया गया कैराना से पलायन हुआ कांदला से पलायन हुआ किस परकार कार्माइन की गोलियों की तर्टडात यहां सुनती थी कैसे व्यापारियों की हत्या होती थी कैसे किसानों के अपरन होते थे किस परकार का गुंडाराज कायम था हमने नारा दिया ना गुंडाराज ना भरष्टाचार अब की बार भाजपा सरकार और जैसी सत्रा में भाजपा सरकार आई आपने देखा होगा पांच साल में जो कान इतना ही कल फिर हाजर होंगे कुछ और नई खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार